नमस्कार दोस्तों स्वागत करते हैं आप सभी को CUET इंडिया के इस प्लेटफर्म पे जी हां दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे और पिछले वाले जो सेशन था उसको बहुत अच्छे तरीके से देखे होंगे और सौट नोट्स बनाए भी आज बात करने जा रहा है जैसे कि आपको पता है पिछले वीडियो में हम लोग राजा किसान और नगर की बात के थे तो आज हम उसी करीमे आगे बात करने जा रहे है कि राजा किसान नगर जबहां पर हमें स्टार्ट कि थे तो सबसे पहले आपको बताएं थे हम बैदिक लेकर के चौश बिसी आपको बताएं थे इसके बाद देखे थे कि कि से जंपत बना और उतर वैदिकाल में आते आते लास्ट रास्ट रास्ट होते हुए क्या हुआ महाजनपत का रूप पर लेना सुभू कर दिया उस तरीके के से हैं कि छोटे छोटे जन्पत मिलकरे के माहाजनपत बना और 13 महाजनपत के बारे में जनकारी मिलता है अब को बते कि बहुत गरंट के अंगुतर निका और जैन गरंट के भगवती सुद्र तो इससे आपकोमौकत के सूवन सुला महाजन्पद के अगर साशक की बात करें तो पहला विमिसार हुआ विमिसार ने क्या किया शाधी के मादव से अपने श्यत्र का वितार किया, इसके बाद सब्स्पrånिका आगे कहा जाता है। लेखे नंद में सबसे प्रतापी सथक वह माहपद्मानंद सब्सक्राइब को प्रेयों करते हैं, तो आज हम बात करेंगे मोरे समराज के बारे में और मोरे समराज के बारे में अच्छे से देखेंगे वहां के समाजिक इस्थिति और यहां पे हमको मोटा मोटी समाजिक आर्थिक के पढ़ना है किन्तु हम आपको समाजिक आर्थिक के अलावा भी जहां से जो समाजिक आर्थिक के अलावा भी देखत लेता है तो आप से अगर छूट सकता है वैसे इस्तिती में आगर आप सभी चीजों को पढ़े रहेंगे जब मोरे समराजर पढ़ रहे हैं तो सारा जितने भी इनसे जूरी हुई जितने भी इतर जो इसके बारे में जनकाली मिलता है उन सभी को पढ़ लेंगे तो ज़्याद बने और आप जो थोड़ा सा एडिशनल फैक्ट जानते होंगे और आपसे बन जाए तो वहां आपके लिए और सोने में सुहागन होगा तो चलिए आज हम सुरू करने जा रहे हैं मौरे समराज चलिए और आज पाट फ़ीरह हैं जलिए मौle इंपायर मोरे समराज से पहले अखील समराज आफिरमा अपने तो आपको बनस VOICE करेंगे ताकि हैपको शमझने मैं तो चाना संपुर्ण विश्व को जीतने का सौपन ले करके भारत की और भी बढ़ रहा था उस समय तक्सिला विश्विदाले के एक अचारे हुआ करते थे जिसका नाम था चानक के जिसको आप जानते भी होंगे अमोरे समराज के वारे में जब हम पढ़ेंगे तो उसका बहुत बार ब र भारत पर जीतने ले उस समय जो देखते हैं कि मघत में सबसे जो उस समय के बात करें भारत में तो सबसे मजबूत समराज तकर घृत नक के जानक के घंषती दार्त वहां के जो भी राजा थे उनको मतम की अपना मतम की सुकार कर लिया था कि ठीक हम हार गये और हार शुकार करने के बाद जो शिकंदर था वो आगे भरते हुए ब्यास नदी के पास पहुछ गया था और चानक्य ने वहां जाकर के जब उन से कहा कि देखिए आप कुछ बहुत ही कुरूर सासक को हम जब तक इस गर्दी से नहीं हटाएंगे जब तक इस गर्दी पर किसी अच्छे सासक को लाकर के नहीं बैठाएंगे तब तक हम यह चोटी नहीं बानेंगे इसके बाद आप देखते हैं कि चानक के बाहर निकलते हैं इसके बाद उसको चंद्रू चलिए अब देखते है मौरे समराज के भारत करते सारे जनकारी कहा से मिला जितने भी बाते आपको गोई ना कोई सोर्स होगा कोई ना सबसे पहले करते हैं जब विकलते हैं tu या मजबूत या कोई मजबूत सची मिलता है अग들 देखिए इतिहास के स्रूत कि स्के में ना हुए उसको एक आगव हैं एक सी लिए इसलिए अके सब्सक्राइब के साघसा कर रहें। जरी आपको मेगाज़ू करें। जानकाली मिला था। आगे हम आपको बहुत अच्छे से बारे में बताइगे। चलिए मेगा स्वस्फप और याद रहा है तो यहाद सक्ता और राजदूर्द में उससी राजदूर्द था तो आपको दे देगा करम से 13, 14, 16 वर्ष तक बारत में आकर के रहे थे इसके बाद भारत में रहा अपनी पुस्थक इंडिका आपको एक पुईंट रखना है कि मेगास्नीज के पुस्थक को है इंडिका किस के दर्वान में आ था चंद्रीप्त मोरे के दर्वानमे आ था इंडिका लिखाता है इंडिका से Karaj के प्रशाषन अस्थानिय प्रशाषन राजा के जीवन सहीत भारतिय जीवन के विविन पहलूओं को वर्नन किया है यह मौरे समराज के बारे में विविन जानने के लिए स्थाइता यहां कि राजनिती की बारे में जनकाड़ी मिलता है प् Hautgadat नितिक यानि कि राजनितिक बातों का यहां पर वर्णन मिलता है तो देखें कोटिले के अर्थ सास यानि को प्रकाष देश के शमकालिन समाजिक राजनितिक और आर्थिक स्थिति पर प्रकाष डाला उन्हों ने क्या ह्ता है तो आगला क्या है आगे घ्रिक आगे तो आप देखिंगे क्या चलते होंगे जो भी जो लोग भी सरक को बनवाते हैं तो देखें गोई छोटा सा चबुतरा टैक कर बनाते हैं उस पर अपना नाम जो भी पता है कितना समय लगा था बनाने में कौन से तो उसी तरीके से सिला लेक भी होता है उस समय के राजा कौन थे राजा ने कौन से महत्पुन कारे के थे राजा ने अपने दर्बार में किस तरीके से नया दिया करते थे यूद जीते थे इन सभी बातों को शिला लेक पर लिख दिया जाता था तो चलिए असोग के शिला लेक मोरे काल के सबसे महत्पुन शुरूत है आपको एक अगर बुक एक तरफ हो एक तरफ शिला लेक हो तो आप इसको ज्यादा महत्प देंगे देखिए क्या होता है कई अगर बन जाए तो ऐसी स्थिती में आप क्या करेंगे अगर देखिए जैसे पूछ देगा कि मोरे बंस के बारे में जनकारी का सबसे सर्वत्तम सुरूत कौन सा है आपको देदेगा को तरीके से देखते हैं चार अप्शन हो गया और चार आप्सन में आपको पता कि चारू पत्थर पर जूलिख दिया गया है उसको मिटा नहीं सकते हैं इसलिए सबसे जादा जो महत्पुन हमानते हैं उस लेक को मानते हैं तो हो सकता है उसको बुक के फमे नया अडिशन निकाले तो उसमें कुछ आड़न कर दे या कुछ घटा बढ़ा दे तो इस तरीके से हो सकता है गिंतु सिला लेक में ऐसा कभी भी हो नहीं सकता है तो इसलिए सबसे ज्यादा जो हम मानते हैं वो सिला लेक को मानते हैं ऐसा प्रसंद आपसे सिलालेक हो गया है आप देखें थार्मीरी प्रस安शन और उसी चरित्र के विष्थार के वारे उसके विस्थार में ग्यौन सा सिलालेक चलिए को आप देखते हैं इन्स्क्रिप्टण है ने की बात करें से अन्म सरोत कos भगारी लिए पहँ दिपकर गया जंकारी मिलता है तो आपको पता हो गया तो में wrapping up से अरद्र द्धकर अप्र मायं वाल कुँछा तो मौरे वंस तो जनकारी विद्धूर्द दीप त हो गया दिव्यव दान हो गया बहुत जनकारी प्रतान करता है यह वह महत्पुन गरंथ पुरान हो गया और और नेपाली पुष्टक तैस जुनागर का सिल्डामन ने लिखा था यह भी एक एक महत्पुन गरंथ हैं जो तबर बहुत से बहुत सारा बहुत सततक बहुत सारा बढ़ाइड जैसे हम देखे हैं। आइसे यहां से भी हमने में गारी मिलता है आपसे प्रस्ण अैसा ब hija के बारे में जानकारी की अर्ट cuestión & return इस तरीके के प्रस्षन बनता है और इस तरीके के फरस्षन खूब बनता है तो आपको एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपसे गरत नहीं होगा चलिए अगर सब्दोरा करते हैं राउ यानिकि मोरे समराज यानिकि मोरे का ऊद्धै पीछ आ पो बताएं किस तरीके से हुआ था एक हो और यहां देख लेता है मौरे समराज का परारंव चंद्वृप मौरर्य ने किया ता किसके दोरह यानिंगि मौरे समराज के अस्थापना देख योगा ता इक कब किय अागर बात करें प्रीड टॐसनी कि 321 इशापुर्म में मघद मं सथापना हुआ था इसके बारे में जनकारी पीछे बताई थे विशाग दद्वारा रचित मुद्रालाचस में चानके की मदद से चंद्रूप मौरे के उदय हुआ इस के बारे में चंद्रूप मौरे के बताएंगे की किस तरीके से माता का नाम पीदा का नाम को इसके मित्तू हुआ था इन सबी बातों को बताएंगे तो वहां आपको बताएंगे और यहां तो आपको मोटा मोटी याद रखना किया रचक्तहानी का पाटली पूत्र कभीा था 321 इसके बाद करें किस के सहायता से किया था इसके बाद बात करें चंद्र एक इस दान को अपना लिये थे तो यह याद रेखना है चलियो देखिए मोरे समराज का विस्तार अगर विस्तार की बात करें कि मोरे समराज कहां से कहां तक विस्तार था यानि कितना विस्तार था जैसे अब देखते हैं कि भारत का च्छेत्रफल कितना है 32,87 या दूसर त्रिसर वर किलोमेटर इसको आर जैसे में जानते हैं उस समय यही ब बात करते तो भारत का च्छ्टपल कितना है 32,87,000 कि इतना ही च्छ्टरपल है लेकिन उस समय जो मोरे बंस के वारे में देखते तो कितना 50,000,000,000 और किलोमीटर स्कारे डिमाप नींटर विश्तारी था उत्तरपूर्व में बस्तारी उत्तर पूर्म के बाद करें तो भारत के सभी जगह सासन किया था आपको एक पॉइंट यहां पर याद रखना है तो पहला और तमिलाडु में मोरे बसने कभी बीद्वी अपना विस्तार नहीं किया था तो इसका विस्तार जो आफगानिस्तान देखते है वहां तक इसका विस्तार फैल गया था चलिए अब देखें एक मैप है इस मैप के जरी देखें कि भारत उजे मोरे इंपायर है वो कितना कितना मतनल भी स्थारी था यहां तक मोरे समराज क्या था फैल गया था वह पता है गंधारा को पीसे बताए थे तक से सीला बताए थे यह सब इस संपूर्ण च्छेत्रफल यहां से ऐ चेल और नहीं कर पाएं थे तो आपको पतादिये कि कीसे स्थापना कैसे अब बात करते मोरे के प्रशासन के वारे में आप एक वीडियो के एक मत्म एक देखिए यहां पर मोरेवन्स के परसासन किस तरीके से हुआ करता था और यहां से आपको एक से दो प्रसन बनेगा चुकि यहां जो आपको दिये कुछ एडिशनल फैक्ट दिया जो एंसी आर्टी के अलावा जो अगर दूसरा बुक देखते हैं तो वहां दिया रहता है किंतु एंसी आर्टी में यह पॉइंट नहीं दिया गया है लेकिन यहां से खुब प्रसन पूछे जाते हैं तो वैसी स्थीती में अगर आप यहां से पढ़ लेंगे तो अगर यहां से प्रसन बनेगा तो आप बना ले जाएंगे जो एंसके इतर जो भी इंपोर्टेंट है वह सभी यहां पर अधून की अब मोई प्रसासन के बात करें तो राजा पर्मुख होता है जैसी कि आपको पता है कि किसी भी भारत को चलाने के लिए राष्टपती हो गया परधान मंत्री हो गया क्या राष्टपती दोनों मिलकर या बस दोनों म सभी मिलकर के क्या होता है भारत को साचन प्रसासन प्रसासन को चला रहे थे थे एक भी मंत्री पर बनाए रखा गया था राजा को अपना जनकारी राजा को जाकर के दिया करते थे अब देखिए यहां अच्छी तरीके से अच्छी तरह से विस्तारित और संगठित नौकर साही वाला राज्यत था कैसा था ? अच्छे तरीके से यहां पर साभाषन हुआ करते थे चलिए अब बात करते हैं यहां पर महत्पुन पदाधिकारी को क्या करते हैं थिर्थ करते हैं अब देखिए यह दो प्यंट जो है बहुत important है कई आं आ um पूछा गया अगर थो लोत recovering लिया करते थे उससे में प्रश्ण बना और बहुत शार इंद्डरियों देखें यहां पर किया है समा आ हर्ता और संग्रहक क्या था यह मुख कोशा अधिकारी होते थे दोनों के बारे में आप जानगे कि दोनों क्या हुआ करते थे और जो भी प्रसासन अधिकारी थे उसके बारे में एक बार देख लेते हैं उसके पहले आपको हम बता दें कि जब असोग के जब आपको यहां पर देख से लिए आपको याद रहे नरहें लेकिन आपको यहां पर याद रहे हैं लेकिन आपको यह सबस्क्राइब यह चार पॉइंट आपको सी तरफ राज का राम देदे ये आपसे पूछ तरफ सहर के नाम से पाइन में से कौन सी जोने सुमलखित नहीं है तो ऐसे भी प्रशन बन्ज Käst सकता है तो आपको अच्छे तरीके से इसके रधानी याद रखना है जालिए अब कुछ एडिशनल पॉइंट जो आपको इंसीए डिमें तो नहीं मिलता है कि अगर आप इसको याद रखेंगे से ना पूछा जाए किन्तो अगर कोई अन्य एक्जाम की तैयारी करेंगे तो व सकता वहां पर इसकी कहीं पर आपको इंडिरेक्ट रूप से वहां दिया हो और वैसे अधिकारी की चर्चागर हुआ हो तो आपको अगर वैसे अधिकारी के बारे में जनकारी रहेगा कि कौन से अधिकारी किस पद्ध पे थे तो आपको बनाना असान रहेगा देखें बात कर पुजारी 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 पुजा जो समहर्ता की बात करते चाट ये संग्रहत जो कोशा अध्यका बराबर है उसका प्रमुक हुआ करते तो प्रसास्त्री कौन थे प्रासस्त्री इसके बाद करते थे अंतपूर्का और पूलिस के प्रमुख करते थे तो यह तरीके से आप देखें यह पॉइंट आपको याद रखना ज़रूरी है अगर आप याद रखेंगे तो क्या होगा कि यहां से प्रस्ण बने का तो आपका सही हो जाएगा चलिए एक और अदिशनल फैक्ट है इसको भी आप याद रखेंगा क्योंकि यहां से बीकई बार प्रस्ण बना है तो यह बार देखना जरूरी है चलिए बात करते हैं एक तरफ बिभाग दिया है और एक तरफ अध्यक्स हुआ करते थे देखें अगर बात करें लेखा यानि अध्यक्स कोन हुआ करते थे लेखा विभाग देख तो अख पाला अध्यक्स इस तरीके से बात करते हैं वन उत्पादन के अध्यक्स कोन हुआ करते थे तो किरिपया करते थे किरिपया ध्यक्स कई बाद पूचा गया इंट्रेस में कि टक्साल विभाग कर जो परमुक्ष करते थे उसका क्या करते हैं तो सब्सक्राइब करते राज की यह भूमी को सीटा देक्स यह दोनों पॉंट्ट आपको याद रहा है को यह दोनों कम से कम दो पॉएंट आपको है दोनों पॉइंट बहुत इंपोर्टेंट जैणिसके बाद कर था इस अपर बात कर गांग है जो हथ से कोई भी बस्तू बनता था उसके जो उसके उस भीभाग के प्रमुग अधेक्स कोन हुआ कर थे तो इसका बात के तो शूरा-धेक्स है लिएको रखनाओं तो वीविता ध्यक्त इसके बाद करें बंधर यह भी इंपॉटन रहे आपको मूल प्रोप से कुल मिला करके आपको यहां पर चार याद रखना है पहला बात करें तो तक्षाल यह आपको याद रखना है दिलशना देख्ष इसके भूमी शिता देख्ष आपको याद रखना है इसके बाद करें यह याद रखना है पतना देख्ष यानि कि पतना देख्ष क्या होता था बंदरगा होता था उसका पतना पतना क्या होगा यानि कि बंदरगा का देख्ष हो गय से देखना नहीं था सुखिक इतना क्विस्टार के अलाबा जहां से फैक्ट बनता है कई बार पुजारी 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 क्या करते थे उस समय के इस ताइप के प्रशन बनता है तो इस टैप के जो एडिशनल था उसको एड़ान किये थे अब हम सरकता है चंद्रुप मर इन सभी बातों को गहराई से देखेंगे और देखने के बाद यहां से जितने भी प्रशन बनेंगे उस सभी प्रशन को आपको हम आगे करवाएंगे भी तो चलिए मोरे राजवन्स के सासक की सूची एक तरप दिया है मोरे शासक और दूसरा तरप दिया अब दिय इख कई बाधार प्रसन बनेगा आपको चार decentral से कौन साराजा पहले प्रस्ण को आप तभी कर सकते जब आपको काल करम याद रहेगा तभी आप ऐसे प्रस्ण को करने के योगे रहते हैं तो चलिए एक बार बिस्तार से जितने उनो सभी के बारे में देख लुतां की साथ सकते अपसे कि बिन्दु सार की बात कर ये मौरीवनस के साथ जो की इसका पुत्र था और वह चैनदर्yoopr Film इस तख या दो दूसरा राजा के बात करें तो समराष बिंदु सार्जो चंदुरूप मरे का पुत्र था यह कब से कब तक सासन किये इसके बात करें तो दूसरों अंठान में इसा मसी के जनम के बात से भी के रूप में वुकारते हैं तो चलिए आप देखे समराठ अशोख अगर समराठ अशोख की कालकरम की बात करें तो 273 बीसी नेके 232 इस ने शासन किया इसके कुनालम होगे कुनाल मोरे आप नाम सुनें नहीं होंगे कि NCRT देखें कि तो तीनी समराट चंद रूप मोरे हो गया बिंदुसार हो गया आसो कि इन तीनों को बारे में जनकारी मिलता है लेकिन आपको को एडिशनल फैक्ट जो आपको जानना जरूरी है हो सकता है ऐसा प्रस्ण बन जाए क क्योंकि NTA कोई fix नहीं रहता कहीं से भी कोई भी प्रस्ण ठाकर क्या पोड़े सकता है बहले आपको शलेबस बता है कि 12th क्लास से लेकिन हो सकता है कहीं बार क्या होता प्रस्ण इधर उधर कर दे तो आप से ना बने लेकिन अगर पढ़े रहेंगे तो बन जाए तो बन जा प्रस्ण पर से यह के इस नहीं चांड हो गया इस थारीकरे सकता है कर दो की तर डिरिवार माइ‟ अकी ब्रेट वाहा की मुझानԲज वंचाह इसके बाद अगर सासन काल के बाद करें एक सो फीज़िए इसके अब्धी देखें तो आपको यहां से प्रस्ण बनता है तो आपको याद रखना जयाता जरूरी है चाहिए आपको चाहिए एक उंतीम का याद होना चाहिए चलिए अब वंस आपको बता दें कि वंस क्या होता है देखी जब एक ही परिवार के कई सदसे एक के बाद एक राजा का जाते हैं तो उनहीं है एक बस aan बना है याद कि अखी परिवार के सफसरी होता है उसको कहते हैं डहरा ह Chanceून से के परीवार से एक ही परिवार के जो सदस से राजा बारबार राजा बनते थे उसी को हम बंस कहते हैं इसको देखें मोरे बंस में तीन महत्पूर्ण राजा हुए आपको पीसे बताएं थे कि यह सभी बात सभी को याद नहीं रखना लेकिन जो तीन हो गया पहला को चंद्रगूप मोरे हो चंद्रगूप मोरे भारत के महान समराठ हुए इन्होंने मोरे बंस के अस्थापना किया आपको पीसे आपको पताएं थे तो आपको याद भी हो गया होगा चंद्रगूप मोरे के राज रोहन के तीथी सधारनत 321 इसापूर्व दिया जाता है जब भी देखते हैं चंद् आपको देखेंगे तो वहां पर 321 इसापूर्व दिया रहता है आपको नहीं वहना है तो आप सबसे ज्यादा जो मानने होगा उस्थापूर्व ही मानने होगा चलिए निवधारित की गई थी उन्होंने लगवग 24 वर्स तक क्या किया मोरे बंस में अपना शासन किया इसक बात करें तो यू नहीं सकता इसके बात करें मेगास निच रखानी के बढ़ करें इसके लिए इन्डिका में क्या कहाता है लटन वाधे टेकी संड्रोकोट्स के नाम से किस राजा को जाता है तो आपको बथाना चंद्रू कोष सब्दों में नाम दिया गया है ग्रीक साहित या लेतन साहित में ने नाम से पुकारा गया है तेलिए देखिए पुलूटर्ग के अनुसार सेंड्रो कोटस संद्रो यानिकि संपुन भारत को लगवक 6 लाख सेना की विशार वहानी द्वारा जीतकर अपने अधिन कर लिया था यानिकि मगत जो भी साथ सकते हैं अफगरिस्तान तक जित गये थे इसकत कर लिंग को भी भारत में सामिल कर लिये थे आप बताते हैं को चैंद्रगुत्म ने सौराष्ट की विजय की थी और महाचत्रप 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 रुद्रदामन के जुनागड अभी लेक से परमानित होता है कि वैसे पुष्प गुपत की वारे में मिए फूष्प गुपत्म लेहीं का किया था अप से अब कि सौतरषण के निरमान की सुनागड अभी लेको बहुत अच्छे तरीके से बनवाया था तो चलिए यानि बहुत अच्छे तरीके से उसको देख रेक किया था चलिए चंद्रकुप्त के अंतिम यूद चंद्रकुप्त अंतिम दिनों में भद्रवाहू के साथ चले गए और वहां जाने के बाद उसने क्या कि अपना प्रांत त्याग दिए और वह किस धर्म के अपना लिए थे वह जैन धर्म के अपना लिए थे अपको यहां पर दो तीन पॉइंट आपको याद रखना है कि चं के साथ गया थे वहां इसके बाद कर किस धर्म को अपना लिए थे अपने अंतिम जीवछन में नहीं हुए उसके बाद कोई भी कोई भी मुकुटधारी साथ के बात कर रहा है दिगंबर मुनी नहीं हुए अता चंद्रगुप्त क्या हुआ जैन धर्म महत्पुन अस्थान ह है चलिए आज हम लोग यहीं तक देखते हैं और अगले वीडियो में हम देखेंगे कि बिन्धु सार के बारे में देखेंगे फिर अशोक के द्धम पिर इसके बाद बहुत सारे समाजिक स्थिति आर्थिक स्थिति इन सभी के बारे में विश्तार से चर्चा करेंगे तो चलिए आज यहीं पर खतम करते हैं अगले सेसल में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपको इससे आगे जो भी है आपको बताएंगे चलिए जैहिन तब तक देखते रहिए और कर सकते हैं चलिए